दोस्तों नमस्कार, मैं KailashVishwakarma आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम आरक्षण में क्या नियम है जानेंगे। तो आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के छात्र आज दे सकते हैं आवेदन। शासन के आदेश एसडीएम तहसीलदार को देना होगा आवेदन। तो देखते हैं आज जबलपुर नई दुनिया की न्यूज़। आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवार के छात्र छात्राएं आज से एसडीएम तहसीलदार के पास जाकर आय व संपत्ति प्रमाण पत्र का आवेदन कर सकते हैं। तहसीलदार के पास जाकर जो आवेदन करेंगे, इसके एक तरह का एक जाति प्रमाण पत्र माना गया है, जो कमज़ोर आय वर्ग के छात्रों के दस फीसदी आरक्षण के लिए जारी किया जाएगा। शासन ने इस बारे में प्रदेश के सभी कलेक्टर को आदेश जारी कर दिए हैं। इस घोषणा के बाद से बड़ी संख्या में छात्र कलेक्टर कार्यालय पहुंच रहे हैं और उन्हें वहां पर राहत नहीं मिल रही है। तो देखिए नियम, इन नियम को देखा जाएगा। दस फीसदी आरक्षण लेने वाले छात्र छात्राओं को आवेदन करने के बाद नियमों के तहत आय संपत्ति प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा। पाँच एकड़ भूमि नहीं होनी चाहिए, एक हज़ार वर्ग फीट से ज़्यादा का मकान नहीं होना चाहिए, दो सौ वर्ग फीट से ज़्यादा का प्लाट नहीं होना चाहिए, आठ लाख से ज़्यादा की इनकम परिवार को नहीं होना चाहिए। यदि आश्रित है तो माता पिता परिवार की इनकम को देखा जाएगा। एसडीएम व तहसीलदार इसका सत्यापन करेंगे। आदेश ये मिले कि उप सचिव सी बी पराडकर द्वारा जारी निर्देश में कहा गया है कि भारत शासन द्वारा एक सौ तीनवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारत सरकार की सेवाओं एवं शिक्षण संस्थाओं के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो वर्तमान आरक्षण की योजनाओं में नहीं आते को दस प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान किया गया है। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।